सैमसंग के मोबाइल में Hotspot ऑन होने पर भी दूसरे मोबाइल में यहाँ से देख सकते हैं कि कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो इसको आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को। यहाँ आप देख सकते हैं कि Hotspot ऑन है, लेकिन वहाँ पर दूसरे फ़ोन में वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर जो सेटिंग्स है उसमें जाकर देख लेते हैं Hotspot की कि क्या क्या ऑप्शंस आते हैं हमारे सामने। तो यहाँ देख सकते हैं पासवर्ड जो है यहाँ से एक बार इस नेटवर्क को सबसे पहले यहाँ से फॉरगेट और पासवर्ड एक बार फिर से डालकर देख लेते हैं कि ये पासवर्ड तो सही है। तो यहाँ से जो पासवर्ड यहाँ पर लिखे हुए हैं देख सकते हैं वहाँ से, और यही पासवर्ड हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं। ठीक है, अब इसको यहाँ पर देख सकते हैं कि वही पासवर्ड है जो यहाँ पर इस Hotspot के है। फिर भी ये यहाँ पर नहीं हो रहा है कनेक्ट और सेव्ड लिखा आ रहा है। ठीक है, लेकिन कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो इसको कैसे सॉल्व करना है, तो यहाँ देख सकते हो और तो कोई ज़्यादा सेटिंग्स है नहीं इससे रिलेटेड, लेकिन यहाँ आप देख सकते हैं कि आ, जो अलाउड डिवाइस है वो सिर्फ आ, सिर्फ वही कनेक्ट हो सकती है और अलाउड डिवाइस एक भी ऐड नहीं है। यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसको आपको अलाउ ऑल डिवाइसेस पर सेट कर देना है। ठीक है, तो अब देखते हैं कि यह क्या ये हो रहा है कनेक्ट। तो इसको फिर से यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये कनेक्ट हो गया। ठीक है, और यहाँ पर शो भी हो गया कि एक डिवाइस कनेक्ट है। तो इस तरीके से आप ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।